इसे पढ़ाई करो, टाइम पे पढ़ाई किया करो, सुबा जल्दी उठा करो, मोबाल मस्ट इस्तिमाल किया करो, समल के जाना, अपती के प्रेम में फस जाना, जो आपको महत्व नहीं दे था और आप ही उसके पीछे भागे जा रहे हो, मैंने सोचा था कि 10th क्लास पास किया ह अब बहुत अच्छे से पढ़ूँगा, यह साल में बहुत अच्छे से अपना शुरू करूँगा, आपने यह सोचा था ना, कि इस साल में अपना काम पूरी मानदारी से करूँगा, पूरे दिल से करूँगा, साल के शुरू से अच्छे से पढ़ाई करूँगा, मेहनत कर करूंगा अपने लख्ष को करने की सारी कोशिश करूंगा कहीं भी नहीं भटकूंगा अच्छा खाना खाऊंगा समय पे सुझा समय पे उठोंगा मोबाइल इस शैतान से में दूर रहूंगा सारी चीज़ेस और कहीं न कहीं आप पटक गए न बीच में अब आप क्या कर रहे हो बस इंतिजार कर रहे हो एक दुर घटना का इंतिजार कर रहे है आप जीवन में आपने अपने जिन्दगी का कंट्रोल ना छोड़ दिया पूरी तरह से छोड़ दिया है अब एपने बचपन में भी देखा होगा कि जब आप साइकल चलाते थे या आ आप कोई चीज ड्राइब करते थे बचपन टाकन sich बहुत होती है जब बचपन में आप साइकल चलाते थे तो आपने चीज देखी होगी कि मालो मैं आपके वराबर का हुँ हो सकता हूं 3-4 साल प कोशिश नहीं करते बचने की लास में आ क्या करते थे हाँ चुड के हाँ अपको मैं घया ऐसे दर जाते थे यह सभाविक है हमारा दिमाग क्या करता है कुछ नहीं हो गआगा तुम हार गया हार चलो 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 वो अपनी तैयारी करने लगता है वो गिवप करने में बहुत देज हमाद मां कहता है चलो अपनी हो पाएगा ऐसा ही इस साल भी आपके साथ हुआ आपने साल के शुवात में सोचा था कि पूरी लगन से पूरी निष्ठा से मैं अपना करतव्य करूंगा मुझे में खाया में नहीं यह और इस लड़की किसी लड़के के च्खर में नहीं आऊंगा मैं कोई सोचल मीडिया पे नहीं जाऊंगा दुपिताह नियो rate नियो पायेगा कहीं से मिश्कुलिग करो बैटा कभी भीम करो चीजें हो सकती है कि जब चारों तरफ गंगोर अंधेरा हो जाए तो समझ जाना कि अब उजाला होने वाला है यदि इस समय आपके हर तरफ अंधेरा हो रखा है पूरे जीवन में अंदगार चाया हुआ है अपने पत से आप भ्रमित हो चुके हो गलत नास्तों पे जा चुके तो बस सुबा होने वाली है समय है तो आखे खोलने का खुली तो है नहीं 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 खुली है आखे खुली होती तो आप सही फैसला लेते क्योंकि दिल से आप अच्छे इंसान हो आप दिल से बुरे व्यक्ति बिल्कुल भी नहीं हो आप बस फस गए हुई इदर उदर के माया जाल में मिसाल के तोर पे सोच लो मैं स्कूटी चला रहा हूँ मैं स्कूटर चला रहा हूँ और मैं रास्ते में निकला बहुत ट्राफिक जाम हो गया अगल बगल हर तरफ ट्राफिक पैंपैं होन बज रहा है मैं परेशान हो गया, उपर से धूप आ रही है, मेरे पसीना निकल ला है, मैं एकदम परेशान हूँ, अब मैं क्या करूँ, बगल से एक बड़ी सी गाड़ी आई, मुझे ठोकर मार के चली गई, अब मैं ऐसे अपना गाड़ी को खीचता हुआ जा रहा हूँ, क्या इसमें कह अगली बार कैप तहन के चलूँगा, एक्सिदेंट हो रहा है, अगली बार अपनी नजर चौकनना रखूँगा, जैसे ही वो गाड़ी आएगी, अपनी गाड़ी पीछे कर लूँगा, अगली पीचता है, आणयन तो अगली वो गाड़ी आएगी, वो तो ले टो में शुटना है, सatal Y116, क्योछ़ पीचता है, यसक्क्ता है रखूँगे, औपनी याजगे अगली señor NY,